लिंडे इंडिया लिमिटेड के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग 24 फरवरी 2022 को भी है और इस मीटिंग में फाइनल डिविडेंड के साथ साथ Q4 के रिजल्ट को भी पब्लिश कर दिया गया है। इस कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने साढ़े तेरह रुपया प्रति इक्विटी शेयर का डिविडेंड रिकमेंड किया है और इस कंपनी की एनुअल जनरल मीटिंग 23 जून 2022 को होगी। ये इस कंपनी के 2021 का फाइनेंशियल रिजल्ट है और यहाँ सारे फिगर मिलियन में बताए गए हैं। Q4 में इस कंपनी का रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन 644 करोड़ है, जो प्रीवियस क्वार्टर में 507 करोड़ था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर फोर में ये 475 करोड़ था। ईयर ऑन ईयर इसमें 35 परसेंट की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये लगभग 27 परसेंट बढ़ा है। फाइनेंशियल ईयर 2021 में इस कंपनी का रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन 2112 करोड़ के आसपास है, जो प्रीवियस ईयर में ये 1471 करोड़ था। तो यहाँ लगभग 43.5 परसेंट की बढ़त है। Q4 में इस कंपनी का टोटल इनकम छः सौ पैंसठ करोड़ है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये 518 करोड़ के आसपास था और प्रीवियस ईयर के Q4 में ये 478 करोड़ था। ईयर ऑन ईयर इसमें उनचालीस परसेंट की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर यह 28.5 परसेंट बढ़ा है। 2021 में इस कंपनी का टोटल इनकम 2166 करोड़ है, जो प्रीवियस ईयर में 1503 करोड़ था। यहाँ लगभग 44 परसेंट की बढ़त है। Q4 में इस कंपनी का profit before tax and exceptional item 124 crore 6 lakh है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये छियानवे करोड़ 60 लाख था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर फोर में ये पचासी करोड़ 22 लाख था। ईयर ऑन ईयर इसमें 45.5 परसेंट की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये लगभग 28 परसेंट बढ़ा है। फाइनेंशियल ईयर 2021 में इस कंपनी का profit before tax and exceptional item 422 crore 44 lakh है, जो प्रीवियस ईयर में 226 करोड़ चौरानवे लाख था। यहाँ लगभग छियासी परसेंट की बढ़त है। Q4 में इस कंपनी का नेट प्रॉफिट सड़सठ करोड़ तिरासी लाख है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये तिरसठ करोड़ पैंसठ लाख था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर फोर में ये छप्पन करोड़ अस्सी लाख था। ईयर ऑन ईयर इसमें 19 परसेंट की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये लगभग 6.5 परसेंट बढ़ा है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर जो इसमें कम बढ़त है उसका कारण 19 करोड़ का एक्सेप्शनल आइटम है। 2021 में इस कंपनी का नेट प्रॉफिट 507 करोड़ 21 लाख है, जो प्रीवियस ईयर में ये एक सौ इक्यावन करोड़ 9 लाख था। तो यहाँ लगभग 236 परसेंट की बढ़त है और इतनी बढ़त का कारण 275 करोड़ का एक्सेप्शनल आइटम है। Q4 में इस कंपनी का अर्निंग पर शेयर सात रुपये पंचानवे पैसा है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये सात रुपये छियालीस पैसा था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर फोर में ये छः रुपये छियासठ पैसा था।
ईयर ऑन ईयर इसमें 19 परसेंट की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर यह लगभग छः दशमलव पाँच परसेंट बढ़ा है। एक्सेप्शनल आइटम की वजह से इसमें क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ज़्यादा बढ़त नहीं है। 2021 में इस कंपनी का अर्निंग पर शेयर उनसठ रुपये सैंतालीस पैसे है, जो प्रीवियस ईयर में सत्रह रुपया बहत्तर पैसा था। यहाँ लगभग 235 परसेंट की बढ़त है और इतनी बढ़त का कारण भी एक्सेप्शनल आइटम ही है। तो आपने देख लिया इस कंपनी का रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, पैट और ईपीएस, इन सभी में ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों ही बेसिस पर बढ़त हो रही है। तो चलिए अब हम लोग इस कंपनी के चार्ट को देखते हैं। आप देखिए ये इस कंपनी का डेली प्राइस चार्ट है और इस कंपनी के शेयर का प्राइस दो हज़ार छः सौ सत्तासी रुपये पैंतीस पैसा है। आज यूक्रेन पर रशिया के हमले की वजह से शेयर मार्केट में भारी गिरावट हुई है और इस शेयर में भी 6 परसेंट से ज़्यादा की गिरावट हुई है। इस शेयर का इंपॉर्टेंट सपोर्ट सत्ताईस सौ रुपये के आसपास था और ये शेयर इस सपोर्ट के नीचे आ चुका है। ऐसे सिचुएशन में किसी भी सपोर्ट का सोचना तो थोड़ा कठिन है, बट मुझे इससे नीचे जो पहला सपोर्ट नज़र आ रहा है वो है पच्चीस सौ बीस रुपये का। सिचुएशन में कोई सुधार होता है तो मुझे जो इसका अगला रेजिस्टेंस नज़र आ रहा है वो है उनतीस सौ रुपये के आसपास। मेरी इस शेयर में कोई भी बाय या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है, आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करें तभी कोई डिसीजन लें। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो आप इस वीडियो को लाइक करें, अपने फैमिली मेम्बर्स और फ्रेंड के साथ शेयर भी करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। बहुत बहुत धन्यवाद।